उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद की परीक्षाओं की डेट लगभग आपके बहुत ही नज़दीक आ चुकी है और सरकार के निर्देशानुसार बोर्ड परीक्षाओं से पहले प्री बोर्ड करवाना अति आवश्यक है, क्योंकि कोरोना के चलते परीक्षार्थियों की जितने भी छात्र हैं उनकी पढ़ाई थोड़ा सा बाधित हुई है, उनका मन थोड़ा सा शिक्षा से हटकर दूसरी मुद्रा में चला गया था। मतलब कहीं ना कहीं उन्हें ऐसा लग रहा था कि हो सकता है कि परीक्षाएँ ना हो, लेकिन ऐसा कहीं कुछ नहीं है। आपकी परीक्षाएँ व्यवस्थित तरीके से होंगी और अब यहाँ तक कह दिया गया है कि जो कोरोना संक्रमित छात्र होंगे उनकी भी परीक्षाएँ होंगी। मतलब कल के लिए कहने के लिए कुछ भी नहीं होगा कि हमारे रिजल्ट में उत्तरदायी सरकार थी या विद्यालय था, क्योंकि पिछली बार जब सरकार के द्वारा प्रमोट किया गया तो बहुत से बच्चों का कहना था कि यदि परीक्षाएँ होती तो हम और भी बेहतर कर सकते थे। जिन बच्चों की पास होने की उम्मीद ही नहीं थी, ऐसे बच्चे भी बहुत अच्छे नंबरों से पास हुए। तो कुछ बच्चों ने आपत्ति दर्ज की कि हम दोबारा पेपर देना चाहेंगे, कुछ बच्चों ने दोबारा पेपर भी दिया। तो ये सारी जो व्यवस्थाएं गड़बड़ हुई थी पिछली बार, तो ये कुछ मजबूरियाँ थी सरकार की जिससे वो चीज़ें नहीं हो पाई, लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा। इस बार आपको व्यवस्थित तरीके से परीक्षा करानी जाएंगी। इसके अतिरिक्त आपकी यूपी बोर्ड एग्जाम की जो प्री बोर्ड है उसकी डेटें आपके लगभग आ चुकी हैं। विद्यालय अपने व्यवस्था अनुसार, क्योंकि 10 फरवरी से चुनाव चल रहे हैं और ये मार्च तक जाएंगे, तो विद्यालय अपनी सुविधानुसार प्री बोर्ड परीक्षाएं करा सकते हैं जो कि ऑफलाइन होंगी। तो ये चीज़ें इनके पर, इनके परीक्षा का एकमात्र उद्देश्य है कि प्री बोर्ड का मतलब है कि आपके पेपर किस तरह से आएंगे। आपको एक बार सिलेबस देखने को मिल जाएगा, हर सब्जेक्ट का आप जब पेपर देंगे तो आपको मालूम हो जाएगा कि हमारी तैयारी कैसी है और इससे हम कितना बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि प्री बोर्ड के तुरंत बाद लगभग परीक्षाएं आपकी आ गई, अब आपके पास समय बचा नहीं। तो यदि एक बार आपको पेपर का पैटर्न देखने को मिल जाएगा तो हो सकता है परीक्षाओं में आप और भी बेहतर अंक हासिल कर सकते हैं। ये देखिए अलग-अलग न्यूज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ, अभी से आठ घंटे पहले का है, आज तक का है ये। इसके बाद ये आपकी अलग-अलग साइडों से देखिए देखने को मिल रही हैं। ये आपका ये सब न्यूज़ के द्वारा आई हैं। ये देखिए टाइम टेबल आपको जल्द ही मिलने वाला है। इसके बाद में और भी चीज़ें मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए जो बच्चे लगातार खोज रहे हैं वो भी परिणाम आपको हम दिखा रहे हैं। ये देखिए जनवरी 2022 में आयोजित होनी थी, लेकिन किसी कारण से ये फरवरी में पहुंच गई। ये देखिए चीज़ों को आप, ये तीन दिन पहले का है, ये एक दिन पहले का है। ये आपका बहुत बड़ा अपडेट निकल के आया, इसके बारे में हम आपको अभी बताते हैं तुरंत।
ये देखिए, इसमें बताया गया है कि यूपी बोर्ड एग्जाम 2022 में उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद ने सभी स्कूलों को निर्देश दिया है, क्योंकि अब ऑफलाइन क्लासेस की अनुमति प्रशासन से मिल चुकी है। ऑफलाइन का मतलब है कि बच्चे अब विद्यालय जाकर भी शिक्षण कार्य कर सकते हैं, इसलिए स्टूडेंट्स के लिए प्री बोर्ड परीक्षाएँ अनिवार्य रूप से आयोजित की जाएं। बोर्ड परीक्षाओं के लिए बताया गया है कि आपकी परीक्षाएं 24 मार्च से हो सकती हैं। मतलब ये डेट अभी फिक्स नहीं है, लेकिन उम्मीद है कि आपकी 20 मार्च के बाद से परीक्षाएं स्टार्ट हो जाएंगी, जो कि मार्च के पहले सप्ताह या 10 मार्च तक जाएंगी, या हो सकता है ये 15 से 20 मार्च भी हो सकता है, सॉरी 15 से 20 अप्रैल तक भी जा, जा सकती हैं मार्च से लेकर। इसमें बोला गया है यूपी में कोरोना की घटती रफ्तार को देखते हुए अब स्कूल कॉलेज पूरी स्ट्रेंथ के साथ खोल दिए गए हैं, मतलब सभी बच्चे विद्यालय जाके पढ़ाई कर सकते हैं। 10वीं 12वीं की कक्षाओं के छात्रों की बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी भी तेजी शुरू हो गई है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद ने सभी स्कूलों को निर्देश दिया है, क्योंकि अब ऑफलाइन क्लासेस की अनुमति प्रशासन से मिल चुकी है, इसलिए स्टूडेंट्स के लिए प्री बोर्ड परीक्षा अनिवार्य रूप से आयोजित की जाए। मतलब ये अवश्य आपको आयोजित करवाने ही करवानी है। शिक्षा परिषद का कहना है कि लॉकडाउन के चलते बच्चों की पढ़ाई को बहुत नुकसान हुआ है, पढ़ाई भी ज़्यादातर ऑनलाइन ही हुई है। ऐसे में छात्रों को बोर्ड परीक्षा के पैटर्न, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आपको जानकारी तो होना चाहिए कि आखिर पेपर कैसा आ सकता है, तो बोर्ड परीक्षा के पैटर्न को ठीक तरह से जानकारी कराने के लिए प्री बोर्ड परीक्षा आयोजित करना जरूरी है। प्री बोर्ड एग्जाम एकदम बोर्ड परीक्षा के पैटर्न पर ही आयोजित किए जाएंगे। इसका मतलब है कि जो भी परीक्षा में आपके पेपर आने हैं, आपके पेपर का रूप बिल्कुल वही होगा। प्रश्न चेंज हो सकते हैं, लेकिन आपको बिल्कुल रूप उसी तरह से मिलेगा ताकि आपको बिल्कुल भी दिक्कत ना हो। एग्जाम की कॉपी स्कूल के टीचर्स द्वारा ही चेक की जाएंगी। बता दें कि परिषद ने अभी एग्जाम डेट को लेकर कोई निर्देश नहीं दिए गए हैं। मतलब 24 मार्च बोला गया है, लेकिन हो सकता है ये 22 से हो सकता है, 24 से हो सकता है, एक आध दिन और भी आगे पीछे हो सकता है, बस इससे ज़्यादा नहीं होगा। बोर्ड परीक्षा 24 मार्च से आयोजित की जा सकती हैं, जिसे देखते हुए संभव है कि प्री बोर्ड एग्जाम फरवरी की अंतिम सप्ताह से शुरू हो सकते हैं। अंतिम सप्ताह का मतलब विद्यालय अपनी सुविधा अनुसार 10 तारीख के बाद चुनाव तो चल ही रहे हैं, लेकिन जिन एरिया की चुनाव नहीं होंगे उस एरिया में उसकी सुविधा के अनुसार विद्यालय में प्री बोर्ड कराए जा सकते हैं। एग्जाम की डेट पर खुद स्कूल खुद भी फैसला ले सकते हैं। बता दें कि बोर्ड परीक्षा ऑफलाइन आयोजित होंगी। ऑफलाइन का मतलब है कि सभी बच्चों को बोर्ड परीक्षाओं में जो भी सेंटर अलॉट किया जाएगा वहां जाकर पेपर देना होगा और प्री बोर्ड भी उसी पैटर्न पर आयोजित होंगे।
परीक्षाओं पर कोई भी अनअपडेट आपको जल्द मिल जाएगा। तो ये आपकी एक नोटिफिकेशन थी, और भी कुछ चीज़ें निकल कर आई हैं जिसमें से अगली न्यूज़ हम आपको बताएंगे अगले दूसरे वीडियो में। लेकिन थोड़ी सी उसकी झलक बताते हैं कि जितने भी कोरोना पीड़ित बच्चे होंगे या संक्रमित बच्चे होंगे, सरकार ने उनके लिए भी कुछ ना कुछ विचार किया है और ऐसे बच्चे भी किसी विशेष निगरानी के साथ में और पूरी सुरक्षा के साथ में पेपर दे सकते हैं। ऐसा अपडेट निकल कर आया है, देखने को मिला है। तो ये मान के चलिए कि आपकी परीक्षाओं के लिए मात्र एक महीने का ही समय बचा है। यदि आप बेहतर तरीके से तैयारी कर सकते हैं तो हो सकता है परीक्षाओं में अच्छे अंक आपको अर्जित करने में बहुत बड़ी सहायता मिलेगी। और आपके लिए एक खास अपडेट और भी है, हमारे इस चैनल के माध्यम से कक्षा दसवीं और बारहवीं के सभी बच्चे अपने महत्वपूर्ण विषयों के अनसोल्ड सॉल्व रूप में प्राप्त कर सकते हैं। मतलब कक्षा दसवीं का विज्ञान, गणित और अंग्रेजी का आपका अनसोल्ड पूरी तरह अपलोड है, जिसकी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वहां जाकर आप दसवीं की बेहतर तैयारी कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त बारहवीं में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, इंग्लिश और मैथ, ये पांचों विषय के अनसोल्ड पूरे हल आपको मिल सकते हैं। तो ये आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक जाकर देख लीजिएगा, उसमें से मिल जाएंगी। और आपको लगभग दस वर्षों के अनसोल्ड हमारी तरफ से दिए जा रहे हैं। 2011 से लेकर 2020 तक के पूरे अनसोल्ड आपको सॉल्व रूप में मिलेंगे। तो सभी बच्चे फटाफट लिंक को क्लिक करें जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और अपने सब्जेक्ट के अनुसार तैयारी करते हुए अच्छे अंक अर्जित करें। अगर किसी बच्चे को पीडीएफ भी चाहिए हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मोबाइल नंबर भी है, जिस पर आप व्हाट्सएप पे पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं अपनी क्लासों के अनुसार। धन्यवाद, मिलते हैं अगले नए वीडियो के साथ में, जिसमें आपकी जानकारी कुछ परीक्षाओं को लेकर होगी।